मेरी मदर बिमार जो रहती थी वो ठीक हुई मेरे फादर जो आये और बहुत ठीक हुए में एक फीट प्रॉलम का मरी मगर नाकोड़ा बहरोजी ने मेरे पर ऐसा चमतका किया कि उस दिन के बाद में मेरा है जो की सारा रोक है जो कंप्लिट मिट चुका है मेरी का में शिकागो में रह रहा हूं मेरी रियल चाची जी को तीन मेने पहले अर्चानक कैंसर डियाग्नोस हुआ उनका एक काउंट था जो कैंसर में नॉमल आदमी के शायद वो पच्चिस तीस पचास होना चाहिए उनके उदस हजार था यहां पहली बार आशिरा देके कई प्रत्यक्स दर्सी लोग भी हमारे सामने आये हैं जिनको जो ला इलाज बीमारी थे उसमें भी रहत मिली हैं यहां के चमतकार जो देखे जा रहे हैं किस तरह से बेरुजी का उस आसिरवाद से जो समाधान हो जाता है जै काल भेरव मैं हूँ लक्षमन सिंग राठोड और आप देख रहे हैं जै वर्दन नियूस आज हम पहुंचे हैं अजमेर जिल्ले की टोड़ गड में जहां पर काल भेरव का एक भव्य मंदिर है और वहां के चमतकार आज अजमेर या रासमन जिल्ले ही नहीं बलकि यहां पर मंदिर में आने के बाद में जो ला इलाज बिमारी आखिरी है जो मंदिर किस जगह इस्तित हैं इसका क्या इत्यास है इसको लेकर जानते हैं हमारे साथ में हैं टोड़ गड में काल भेरव धाम के मुख्य उपासक विद्या परकाजी पडियार आपका सबसे पहले अमारे जैवर्दन नियूज में स्वागत हैं नमस्कार एक सबसे पहले भेरव धाम का जो यहां पर यह मंदिर कपसे हैं और इनका क्या इत्यास है मंदिर यह मंदिर टोड़ गड में करीब साड़े चारसो वर्स पूर का यह इत्यास है और इस मंदिर पर समस जाती जिनोंन स्री बेरुजी माराज के नाम से जो जनेव यानि गोल पेंद रखी है और साड़े चारसो वर्स पुराना यह मंदिर है और इस मंदिर पर पीडी दर पीडी गादी पर बिराद मान होकर बेरुजी ने अपनी जो भी समिशिया है जो भी और कोई बात है उनका समधान आज द कोई भी रोग है या जीवन के अन्यों कोई प्रेसानी है जिनका समधान नहीं हो पा रहा है तो इन सबी पर बेरुजी माराज का विसेश आसिरवाद है और उनके आसिरवाद से इन सबी बातों का समधान हो रहा है बरतमान समय में इस मंदिर पर केल जिल्ले की बादनी बार इसके लिए बावजी का फरमाना है कि जब भी आप गर से आओ, जो कोई भी आपकी समिशिया है, जो कोई भी बात है, उसका मेन आदार यह है कि पांच मुठी ग्यों हूँ, उसको एक लाल या सफिद कपड़े में पांच मुठी लेके पूरे गर में गुमा कर, अपना जो भी देवता का इस्तान है, पूजा पाट का इस्तान है, वहाँ पर रखकर आप पूजा पाट करो, और जब भी आओ तो अपने इस्ट देवता से विंति करके आओ, कि मैं बेरुजी के दरवार में जा रहा हूं, और ये बात है, जिस समय बेरुजी महाराज इस मुठी की बात क उसमें आपको प्रत्यक्स रूप से बिरुजी माराज के समक्स होकर इसका समाधान इसका आशिर वाद हमको प्राप्त करें है। तरीके से आ सकते हैं वो थोड़ा सा अगर अपना है यह वैसे अजमेर जिल्ले के लाष्ट ग्राम पंचाइथ है इस से पाली रासमन और बिलवडा डिस्टिक के यह मंजरे जुड़े हुए हैं तो यहां से अगर उदेवपुर से हम आना चाहें तो कामली गार और कामली गार से फिर बरार है और बरार से मात्र 6 किलो मेटर टॉट गट है अगर ब्यावर की तरफ से हम आना चाहें इधर से तो वाया ब्यावर होके ब्यावर से फिर बीम और बीम से 12 किलो मेटर है इसके अलावा पाली जिल्ले से इधर आना हो तो इधर से भी यह सारन सिर्यारी स्वज राजमान थे एक साधान सी जगे थी, मगर जब बावजी का 28 साल बाद वापस पुने पदारपन हुआ, एक चमतकार हो, बेरुजी ने इसका असिरवाद दिया, और पूर जो इस्तान है, वो इक बिलकुल मैन रोड पर, जहां पर केवल मैन सडक है, डामरी करनी सडक, उसके तो वहां पर बावजी का जो यह आसिरवाद था, यह आसिरवाद सभी को नहीं मिल सकता था, क्योंकि हर रोज को इनको इद रुगटना होने की संभाव नहीं देती थी, तो बावजी ने उस इस्तान को बदल कर अपना यह नए आइस्तान बनाया था, तो यहां पर कोई वह सभ्ता में एक दिन, सनिवार रविवार, रविवारी होता है, मगर सनिवार का दिन है, और सनिवार के दिन सभ्ता में एक दिन ही बदारता है, बकि हर रोज सुबह और साम को सेवा पूजा पाट होती है, कोई मंदिर पर पहुंच जाए और उनके कोई बात हो तो उनका तो वो उपासक के समक्ष रख सकते हैं हाँ ये वेश्टा कर रही है हर रोद साम को पूजा पाट होती है साम को दी नस्त के बाद पूजा पाट सुरू हो जाती है और सेवा के साथ ही बाओ जी का आदिस है गादी पर और उसमें ताल मिल रहता है बेरू जी का जिस समय जो सेवा में होता है उस समय जितने बग्त होते हैं उनकी बाद करनी होती है पांच है दस है तो उतना असिरवाद देखे और उस सच से उस असिरवाद से वो बाद हो जाती है हर दिन तो साम को सेवा के बाद हर रोचिदी नस्त के बाद ये सेवा होती है और सेवा के बाद ये बात्चित हो जाती है मेरी पहले फैमिली एकॉनिमिक बहुत अची थी बीच में फैमिली एकॉनिमिक बहुत कम होने के कारण फिर बाब जी के यहां पर आया मैं मदर बिमार रहने लगए फादर बिमार रहने लगए तो फिर यहाँ पर पूछने के लिए बाब जी के पास मैं आये मेरी मदर बिमार जो रहती थी वो ठीक हुई मेरे फादर जो सेवा करते थे जो ब्यावर के बहुत बड़े हलवाई है जिनकी अभी रिसेंटली में डायत हुई वो यहाँ पर आये और बहुत ठीक हुए उसके बाद मेरी एकोनोमिक जब पहले डाउन हुई तो उसके बाद मेरी एकोनोमिक बहुत वापस से रनिंग में बहुत अच्छी हो गई मैं एक फीट प्रॉलम का मरीज हूँ मेरी पहले भी बीमारी होने कारण मैं कहीं आगे नहीं जा सकता था मगर नाकोडा भेरूजी ने मेरे पर ऐसा चमतका किया कि मतलब कि उसके बाद में बोला जब आप यह आओ मंदिर पर योगी उल्टी तीन परिकृमा करो जिससे आपका है जोगी सारा रोग मिट जाएगा और उस दिन के बाद में मेरा है जो की सारा रोक है जो की कम्प्लिट मिट चुका है और आज में मेरे जीवन के अंदर बहुत सुकी हूं है और मेरा परिवार बहुत सुकी है जैसा आप काल भेरव धाम पर यहां की जो आस्ता और विश्वास से जो सरधालों को रिलिफ मिल रहा है ला इलाज बिमारियों के इसी सिल्चले में हमारे साथ में एक सरधालों है मुलत वो जैपुर के हैं लेकिन पिछले दो दसक से अमेरिका में निवास रहे हैं आज टोडगड में बेरवधाम पर आए हैं और सबसे पहले अपना परीचे दीजी आपके क्या नाम है मेरा नाम है पियूश खंडेलवाल मैं जैपुर का प्रपर निवासी हूं और पिसले 18 साल से में अमेरिका में शिकागो में रह रहा हूं इस बेरवधाम के बारे में आपको सबसे पहले कैसे पता चला और फिर यहां कैसे आना मेरे रियल चाची जी को तीन मैंने पहले अचानक कैंसर डियाग्रोंस हुआ श्वाद सेकिंड या थर्ड डिसेटर था तो उसके बाद उनका इलाज चला बेडिकल जो हता है लोपेथी इलाज उनके किसी जानकार ने बोला कि भैरव नाम में यहां पर जो है भैरव बाबा के आशिरवाद से लोगों को फायदा हो तो मेरे भाईया और मेरे चाचा जी जो है चाची जी को लेके दो मेंने पहले पहली बार यहां आए थे यहां आशिरवाद लिया कोई उनका एक काउंट था जो कैंसर में नॉमल आदमे के शायद वो पच्चिस तीस पचास होना चाहिए उनके उदस हजार था यहां पहली बार आशिरवाद देके गए करीब तीन वीक बाद अनुन ने काउंट चेक कराया तो 600 के असपास था बहुत ही ड्रस्टिक कम हो गया और विश्वास के साथ खुशी के साथ फिर वह अभी वह जैसे बावा बोलते ना तीन वीक में आओ या पांच वीक में आओ उस तरह से वह दो वीक पहले आके दोबार आ गए थे यहां से तो वह जैसे बिमारियां एक पिर आशिरवाद शेद मेरी को भी मिल जाए तो उस ही आसा के साथ में आज पहली बार अपने बच्चे को लेकर के अशिरवाद के लिए लगता है अग्ड़ा वर बेटा है उसका नाम आयूष हंडेलवाल है है और वह अथारा साल और तीन-चार मैन इसके इलाज के लिए आप पहले कि होस्पिटल वगेरा में हाँ जब से उसको डियागनोस हुआ चार-पास साल का जब वो था तब से डियागनोस हुआ कि उसको और्टिस्टिक इस्पेक्ट्रम डिसॉडर है लेकिन मेडिकल ऐलोपेथी में कोई इसका इलाज नहीं है जो करो तीसरी दाय लेना शुड़ो करो अभी प्रयोगी हो रहे हैं कुछ बच्चों को इससे फायदा होता कुछ को नहीं होता है तो मेरे बच्चे को फायदा कम हुआ नुकसान ज़्यादा वा तो सब दवाईयां बंद कर दी फिर के वल थेरेपी होती है अप्लाइड बहेव बहरु बाबा के यहीं मुझे आना है और आना था और मैं पूरी अश्या रखता हूं कि मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा प्योंकि मैं इससे पहले आपको पहले मैंने बताया था राइट कि जब आप दुखी हो तो आप भगवान के पास भी देखते हो और अलोपदी में भी इस तरह से बीमार बच्चे की इलाज की विश्वास को लेकर वो अमेरिका से यहां टोटगड में आए हैं बहरुद्धान के दरबार में आए हैं यहां दर्सन किया हैं और अब यह इने बेटे की जो तकलीव हैं वो इस बहरोधाम के दर्बार में लेकर आए हैं और उन्हें विश्वास हैं कि उनकी बेटे की जो बिमारी है ठीक होगा और स्वस्थ होकर उन्हें बेटे को वे घर ले जाएंगे